परणीती चोपड़ा ने शेयर किये अपकमिंग फिल्म के पोस्टर्स इस अंदाज में देखी बलिवुड एक ट्रेस परणीती चोपड़ा फिल्म इंडिस्ट्री में धीरे धीरे पाम्व जमा रही है इन दिनों वे भारत की स्टार बेड में इंटन प्लेयर साइना ने हवाल की बायोपिक मूवी टी शूटिंग में व्यस्ट है इसके अलावा वे हॉलिवुड फिल्म दगरल ऑन दे ट्रेन के रीमेक में भी नज़र आएंगी कुछ समय पहले ही वे फिल्म की शूटिंग पूरी कर लंदन से वापस आई है परनीती ने फिल्म के कुछ पोस्टर्स शेर किये हैं जिसमें वे अपने किरदार में नज़र आ रही है शेयर किये गए पोस्टर्स में पढ़नीती चोपना जखमी नज़रा रही है और उनके हाथ में पिस्टल भी है इससे इतना अंदाजा तो साफ लगाया जाता है कि पढ़नीती फिल्म में फाइटिंग सीन्स करती नज़राएंगी पोस्टर शेयर करते हुए एक ट्रेस ने फिल्म की रिलीज़ डेट की जानकारी भी शेयर कर ली एक ट्रेस ने लिखा मेरे जीवन की अब तक की सबसे ज्यादा त्रिलिंग राइख दोस्तों The Girl on the Train का हिंदी वर्जन आठ माई 2020 को रिलीज किया जाएगा फिल्म के बारे में बात करते हुए परनीती ने कहा था कि मैं The Girl on the Train की शूटिंग खत्म करके साथ हफते बाद मैं लंदन से वापस आई शब्दों में मैं इसे बया नहीं कर सकती क्यूंकि मैं भावनाओं में डूब गई थी अभी तक मैंने जितनी फिल्मों में काम किया है उसमें से ये एक ऐसी फिल्म है जिसकी शूटिंग खत्म करने के बाद भी मैं इससे अलग नहीं हो पा रही हूँ